भारतिय जेन संगटना और नेसरगिक आपदा इसका काफी घरह रिष्टा है महाराष्टर फिलाल सुके से जूज रहा है BGS इस चुनोती का सामना कर रही है जानवरों की 30 छावनिया क्रडाई के स्वयोर्ग से महाराष्टर में चली रही है ऊसे बेटला पुट्टी बेटली ते जमुल आम क्या जनवरों रही है ते प्रतिय जेतकराचे अंगरी रही है जनवरों चे प्रतिय जेतकराचे इन्सुरज घतलालाई उद्याक आपदाज छ्वने मदी आग लागली पानी की समस्या को समझने के लिए श्री सांदिलाजी मुथा चल पड़े मराठ पड़ा बीड़ जिल्ला पहाड़यों का अकाल गरस्त शेत रहे मंजर जमीन है यह वो पानी की कमी है बीड़ जिल्ले का दोरा करने के बाद पता चला कि पिछले पचास वर्षों से तलावों में से बड़े बैमाने पर गाल निकला ही नहीं गया इस वज़र से तलाव में पानी ही नहीं है उन्होंने सोचा क्यों हम तलाव से गाल निकल दे किसानों के सयोग से उनके ही खेतों पर इसे फेला दे तो नापिक जमीन सुपिक भी हो जाएगी और पूरे तलाव खुले भी हो जाएगी जिसमें बारिश में पानी भी रुकेगा और जिसका उप्योग पीने को और किसानों के खेती में भी होगा जोजना काफी महत्वा कांशी है अमल में लाना उतना ही मुश्किल है BGS ने इस चुनोती को स्विकार किया पहले 25 तालावों का गाल निकालने का उद्धिष्ट लेकर बीड़ जिले का दोरा किया अधिक जरुवत समझते होए 50 तालावों का गाल निकालने का एलान किया लोगों की जरुवत और कार्य का महत्वा ध्यान में लेते होए इस उद्धिष्ट को सो तालावों तक बढ़ाया गया कम समय में इतने बड़े कार्य को युद्ध स्थर पर पूरा करने के लिए खुच शांती लाल जी मैदान में उत्रे और सो तालावों का गाल निकालने का काम पूरा होने तक पुना में नहीं जाने का एलान भी कर दिया साथियो हाथ बढ़ाईए बीड जिले के इस परिवर्तन में एक तलाव को आपका नाम देकर इसके सही होगी बनिये ऐसा मुकाफिर कहा आएगा